एग्ज़ाम ऑनलाइन होगा या ऑफलाइन, इतने दिनों के टसल के बाद फाइनली गवर्नमेंट की तरफ से, सीजी बोर्ड की तरफ से ऑफिशियल ORDER आ गया है कि आपके एग्जामिनेशन ऑनलाइन होंगे या ऑफलाइन। मैं आपको C G B S C dot N I C dot in की ऑफिशियल वेबसाइट में लेके आया हूँ। यहाँ पर देखिए, ये इनका होम पेज है। जैसे ही हम नीचे आते हैं, अभी शाम को ही उन्होंने अपडेट किया है। ये देखिए, मंडल की बोर्ड परीक्षा आयोजित करने के संबंध में आवश्यक निर्देश, अभी अभी अपलोड हुआ है थोड़ी देर पहले। इस पर अपन क्लिक करते हैं तो यहाँ पर ये डाउनलोड हो जाएगा आपका कलेक्टर का ORDER, और इसको आप पढ़ सकते हैं बहुत डिटेल के साथ। देखिए, ये आज छः तारीख की NEWS है, छः अप्रैल दो हज़ार इक्कीस की। ये ऑफिशियल ORDER है सीजी बोर्ड की तरफ से, समस्त कलेक्टरेट, समस्त जिला छत्तीसगढ़। देखिए, मंडल की बोर्ड परीक्षा आयोजित करने के संबंध में, तो इसको आप बहुत आराम से पढ़ सकते हैं। मैं इसका आ, आपको निष्कर्ष बता देता हूँ क्या है। देखिए, जैसा कि आप सब जान रहे हैं कि आपके एग्ज़ामिनेशन कक्षा दसवीं के पंद्रह अप्रैल से एक मई तक होने थे और कक्षा बारहवीं की परीक्षाएं तीन मई से चौबीस मई तक ऑफलाइन मोड में आयोजित करनी थी। ये पहले का डिसीजन था। अभी बोर्ड की तरफ से ऑफिशियली ये ORDER आ गया है कि जैसे हमारे पहले का जो निर्देश था कि हम परीक्षाओं को ऑफलाइन मोड पर ही लेंगे, तो बिल्कुल उसी तरीके से ऑफलाइन मोड पर ही आपकी परीक्षाएं लिए जाएंगे और छात्र हित में इसी चीज़ का निर्णय लिया गया है। दूसरी, इसमें और बहुत सारी बातें की गई हैं कि कोरोना को देखते हुए उससे बचाव के सारे उपाय जो है वो लागू किए जाएंगे। इसमें देखिए, वन बाय वन हम सारे ORDER पढ़ के आपको ऐसे ही बता देते हैं, ध्यान से देखिएगा, आप खुद पढ़ के देख सकते हैं कि देखिए, अगर आपको आपकी जगह जहां आप रहते हैं अगर वहां लॉकडाउन भी लग गया या उसको कंटेनमेंट जोन घोषित किया गया है या और कोई दूसरी कारण हो गई जिसकी वजह से चारों तरफ लॉकडाउन लगा है, कोई घर से बाहर नहीं निकल सकता, उस हालत में भी छात्र के पास उसका प्रवेश पत्र होगा या जिस एग्ज़ामिनर की ड्यूटी लगी होगी बोर्ड में वो वो एग्ज़ामिनर अपने ड्यूटी ORDER के आधार पर परीक्षा केंद्र तक जाएगा। बच्चे अपने प्रवेश पत्र के आधार पर परीक्षा केंद्र पर जाएंगे, उनके लिए कोई रोक टोक नहीं होगा। ये पहली लाइन है, आप इसको पढ़ सकते हैं। दूसरी चीज़ ये है कि मान लो किसी विद्यार्थी को कोरोना हो गया है या आपके इलाके में कंटेनमेंट जोन बनाया गया है या लॉकडाउन लग गया है, किसी भी कारणवश अगर आप कोई भी पेपर नहीं देते, एक पेपर हो, दो पेपर हो, छः पेपर हो, कोई भी पेपर आप नहीं देते, तो आपको फेल नहीं माना जाएगा। आपका जो रिज़ल्ट बनेगा उसमें आपके मार्क्स की जगह पे सी लिख दिया जाएगा कोविड की वजह से, ठीक है। तो सी लिखा जाएगा और इसको फेल नहीं समझा जाएगा, ये पास ही है, एक कैटेगरी बना दी गई है, सी लिख दिया जाएगा। और बाद में ऐसे बच्चे जो किसी कारणवश कोई पेपर नहीं दे पाए हैं या एक भी पेपर नहीं दे पाए हैं, जिनको कोरोना हो गया है, उनको विशेष छूट दी जाएगी और उनको ऐसे ही पास कर दिया जाएगा। या बाद में आपको जिनको जिनके मार्कशीट में सी लिखा जाएगा, जो किसी कारणवश कोई पेपर नहीं दिए हैं या सारे पेपर नहीं दिए गए हैं, तो उनको बाद में पूरक परीक्षा का अवसर दिया जाएगा और उसी के साथ में स्पेशल परीक्षा भी उनकी ली जाएगी।
पूरक परीक्षा बोले तो सप्लीमेंट्री, तो सप्लीमेंट्री का उनको चांस दिया जाएगा और स्पेशल एग्ज़ाम उनका लिया जाएगा और वो बच्चे भी पास ही होंगे, ऐसा कोई वो नहीं है। और उनके एग्ज़ाम में या मार्कशीट में जहाँ पर सी लिखा होगा उसको चेंज करके वो जो एग्ज़ाम देंगे सप्लीमेंट्री में या स्पेशल एग्ज़ाम में, वहाँ पर वो जो नंबर प्राप्त करेंगे वो नंबर सी के स्थान पर मार्क कर दिया जाएगा, यानी चेंज कर दिया जाएगा। दूसरी और बहुत सारी बातें आप आराम से इसको पढ़ के देख सकते हैं कि जहां आपकी परीक्षा होगी, जिस शाला में, जिस कक्ष में, वहां प्रॉपर सोशल डिस्टेंसिंग का पालन किया जाएगा। सपोज़ अगर एक हॉल में 50 बच्चे बैठ सकते हैं तो वहां सिर्फ आधे क्षमता में ही बच्चों को बैठाया जाएगा, यानी सिर्फ 25 बच्चों को ही बैठाया जाएगा। प्रॉपर शालाओं को सैनिटाइज़ किया जाएगा, हाथ को सैनिटाइज़ करने की पूरी व्यवस्था की जाएगी। और जिसकी ड्यूटी लगेगी टीचर की या जितने बच्चे बैठ के एग्ज़ाम देंगे, हर एक को मास्क लगाना कंपलसरी होगा, मास्क कंपलसरी है। सभी को सैनिटाइज़ किया जाएगा, रूम को भी, और जितने भी लोग वहाँ आएंगे, चाहे बच्चे हों चाहे एग्जामिनर हों, कोई भी हों, कर्मचारी हों, सबको सैनिटाइज़ किया जाएगा। और आखिरी पॉइंट देखिए, मज़ेदार है, 8 नंबर, कोरोना पीड़ित छात्र को किसी भी परिस्थिति में परीक्षा में नहीं बैठाया जाएगा। बाद में उनको भले पास कर दिया जाए, लेकिन अगर किसी का रिपोर्ट कोविड पॉजिटिव आता है तो उसको किसी भी हालत में एग्ज़ाम में नहीं बैठाया जाएगा। ये ऑफिशियल ORDER देखिए प्रोफेसर वी के गोयल साहब का, सचिव साहब का, इसमें सिग्नेचर भी है। और ये मैंने आपको दिखाया बोर्ड की ऑफिशियल वेबसाइट C G B S C dot N I C dot in पर अपलोड है, ये आप इसको देख सकते हैं, इसकी ऑथेंटिसिटी। तो अभी तक बहुत टसल चल रहा था कि आपका एग्ज़ाम ऑनलाइन होगा या ऑफलाइन होगा, तो FINAL ORDER आ गए हैं कि आपके एग्ज़ाम ऑफलाइन मोड पर ही कंडक्ट करवाए जाएंगे, दूसरा कोई भी तरीका नहीं है। इसलिए जितने बच्चे कंफ्यूज हैं अपनी पढ़ाई अभी तक नहीं कर रहे हैं, तो आप लोग तुरंत अपनी पढ़ाई स्टार्ट करिए। हार्डली 8 से 9 दिन बचे हुए हैं। हमारे चैनल पर आपको सारे वीडियो लेक्चर्स मिल जाएंगे। प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर की सीरीज़ चल रही है, उसमें इनरोल होइए, उसको देखिए, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए। मिलते हैं अपन अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।